नमस्कार, आपके साथ मैं हूं साक्षी जोशी। अभी की बड़ी खबर आपको बता दूं कि तमिलनाडु में भारतीय जनता पार्टी भाजपा ने जी तमिल को एक पत्र लिखा है जिसमें आरोप लगाया गया है कि जूनियर सुपरस्टार सीजन फोर नाम के एक किड्स रियलिटी शो में दो प्रतियोगियों ने एक स्किट के माध्यम से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को बदनाम करने की कोशिश की है। ये मैं कहां से पढ़ रही हूं? ये है teleprompter. आपने देखा होगा कि teleprompter इस वक्त बहुत ट्रेंड कर रहा है। गूगल ट्रेंड्स में क्या होता है teleprompter, सब लोग टाइप करके जानना चाहते हैं, तो इतना टाइप करने की जरूरत नहीं है। आइए मैं आपको बता देती हूँ। जितने न्यूज एंकर्स हैं स्टूडियोज में, उनके पास सामने एक teleprompter होता ही होता है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि हम सब कुछ teleprompter पढ़ के ही करते हैं। मेरे आप जितने वीडियोस देखते हैं वो बिना teleprompter के होते हैं, लेकिन एक स्टैंड बाय के मोड में हमेशा हमारे साथ रहता है। ये मैंने इसलिए अपने पास रखा है कि कभी कोई बहुत क्रिस्प स्क्रिप्ट होगी, जैसे आपने हेडेक लाइंस सुना था, देखा था मेरा एक वीडियो, वो मैंने तीन मिनट का वीडियो यहाँ से, डेढ़ मिनट का वीडियो यहाँ से देख के बनाया था। ये देखिए इसमें क्या होता है। teleprompter का मतलब सामने एक स्क्रीन होती है जहां पर आपके पास इस तरह से स्क्रिप्ट जो होती है वो रिफ्लेक्ट करके आपको सामने दिखाई देती है, और पीछे देखिए यहाँ पर एक कैमरा होता है जो कि रिकॉर्डिंग कर रहा होता है, और ये स्क्रीन के थ्रू जब ये रिकॉर्डिंग कर रहा होता है, ये ग्लास है तो सब कुछ यहाँ से मैं जब दिखाई दूंगी तो बिल्कुल एज it is जैसे आपको दिखाई दे रही हूँ ऐसे ही दिखाई दूंगी, लेकिन मुझे सामने एक स्क्रिप्ट दिखाई देगी। ये ट्रेंड क्यों कर रहा है? क्योंकि teleprompter के लिए आप देख रहे हैं कि कल तरह तरह की बातें कही जा रही हैं। बीजेपी का कहना है कि नहीं, वो teleprompter कोई फॉल्ट नहीं आया था, लेकिन कुछ एक थियोरी कहती है कि शायद teleprompter रुक गया प्रधानमंत्री का, जब वो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम में सभी लोगों को संबोधित कर रहे थे उस समय पर उनका teleprompter रुक गया, और इस वजह से उनको एक क्यू दिया गया कि आप सवाल पूछिए, कुछ आगे बढ़ाइए फिलर के तौर पर, और बाकी फिर आगे बात करते गए, फिर दोबारा से उन्होंने अपनी बात शुरू की। हो सकता है teleprompter फेल हुआ हो या हो सकता है teleprompter फेल ना हुआ हो, लेकिन जब बहस उसके इर्द गिर्द हो रही है तो ये तो बात पक्का है कि teleprompter तो होता ही है सामने। आप नरेंद्र मोदी की जितने भी वो संबोधन करते हैं, आप कभी जूम करके भी उनके चश्मे में भी देखेंगे तो आपको दिखाई देगा एक सामने एक आपको चमकती हुई स्क्रीन दिखाई देगी। तो चमकती हुई स्क्रीन जो दिखाई देती है वो इसलिए क्योंकि वो चश्मे पर जब रिफ्लेक्शन है वो इस स्क्रीन का आता है जहां से वो पढ़कर बता रहे होते हैं। जैसे एक ये स्क्रिप्ट है जो मैंने डेली साक्षी डॉट कॉम के लिए लिखवाई है, और ये स्क्रिप्ट जो है अब जैसे मेरे हाथ में ये रिमोट है, ये देखिए इसी तरह से रिमोट होता है, लेकिन क्योंकि वो प्रधानमंत्री उनको अपना रिमोट चलाने की जरूरत नहीं है, वो स्क्रोल अपने आप हो जाता है कहीं और से। और ये तो बहुत ही लोकल टाइप का teleprompter है, उनके पास जो प्रॉम्प्टर होते हैं वो बड़े से एकदम ऐसे होता है कि बिल्कुल एक स्टैंड पे बड़ा से एक ग्लास जैसी स्क्रीन होती है, उसके ऊपर स्क्रिप्ट होती है, बस ये इतना सारा तामझाम भी नहीं होता है। वो और महंगे वाले टेलीप्रॉम्प्टर्स हैं, लेकिन ये क्योंकि मेरे लिए काम हो जाता है तो आप देखिए अब इसको कैसे स्क्रीन चलती है। मैंने, मैं इसको प्ले करूंगी, इसी तरह के रिमोट, हैंड हेल्ड रिमोट सब चैनल्स में लोगों के पास होते हैं। अब ये देखिए मैंने प्ले किया तो ये इस स्पीड से चल रहा है। मैं इसको धीरे की स्पीड पर भी रख सकती हूँ, पर मैंने अपनी बोलने की स्पीड के हिसाब से इसको सेट किया हुआ है। सोशल मीडिया सेल के प्रदेश अध्यक्ष सीटीआर निर्मल कुमार ने पत्र में लिखा है कि स्किट ने पीएम का मजाक उड़ाया गया है। तो इस तरह की देखिए ये बात होती है जो कि उस वक्त वो पढ़ रहे थे और ये माना जा रहा था कि अचानक से शायद ये teleprompter रुक गया, और जब ये रुक जाता तो क्या होता है, You are clueless. आप क्लूलेस तब होते हैं जब आपके पास हार्ड कॉपी नहीं होती है या आपको पता नहीं है कि आपको आगे क्या बोलना है, आपने उसको पहले से नहीं पढ़ा है। अगर मान लीजिए teleprompter फेल हुआ, जो कि बीजेपी कह रही है ऐसा नहीं हुआ, अगर ऐसा नहीं हुआ तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर teleprompter फेल हुआ तो एक बात तो साबित हो गई है कि सबको ये तो पता चल गया है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपने ज़्यादातर जो संबोधन करते हैं वो पढ़ के करते हैं, उनके सामने स्क्रिप्ट होती है, फिर चाहे वो किसी राजनीतिक मंच पर खड़े होकर बोल रहे हों या वो आपके साथ जो राष्ट्र के नाम संबोधन करते हैं, वो अकेले नहीं है, जितने भी पुराने और जितने लीडर्स हैं वो लोग भी राष्ट्र के नाम संबोधन जो करते हैं वो पढ़ के ही बोलते हैं, लेकिन हर समय नहीं। पर नरेंद्र मोदी के साथ यह है कि वो जहां पर हैं, जितनी भी बातें कर रहे हैं, जितना भी आपके सामने संबोधन इतना लंबे लंबे एक एक घंटे की स्पीच दे रहे हैं, आपको लग रहा है अपने आप से बोल रहे हैं, यही है फर्क और यही है वो teleprompter जिसको आप देखना चाहते थे। इसमें आप एक घंटे की, दो घंटे की, जितने लंबी आप स्क्रिप्ट रखना चाहते हैं रख दीजिए, उसको आप इस तरह से स्क्रोल करते रहिए, पढ़ते रहिए, सब समझ में आ जाएगा कि आखिर कितनी देर तक भी आप इसको पढ़ पढ़ के बोल सकते हैं। लेकिन जैसे ही मान लीजिए ये एकदम गायब हो गई, ये देखिए अगर यहाँ पर अचानक से गायब हो गई, इधर आइए आप देखिए, मान लीजिए अचानक से गायब हो गई स्क्रिप्ट, अब आप देखिए अब आपको क्या दिख रहा है इसमें, अब इसमें हो जाएगा अब्बा डब्बा चब्बा, आपको कुछ नहीं पता कि क्या बोलना है, कैसे बोलेंगे आप, क्योंकि आपके सामने सब कुछ गायब हो गया। लेकिन हम न्यूज़ एंकर्स को इसकी पूरी तैयारी होती है, इसकी पूरी ट्रेनिंग होती है। बहुत लोगों के टेलीप्रॉम्प्टर्स बहुत बार गायब हो जाते हैं, लेकिन बहुत कम ही है कि दर्शकों को एंकर्स पता चलने देते हैं, जो अच्छे एंकर्स होते हैं वो पता चलने देते हैं कि आखिर उनका teleprompter गायब हो गया और उनको कुछ समझ में नहीं आ रहा कि क्या बोला है, क्योंकि खबर की समझ उनको सबको होती है, क्या खबर पढ़नी है, कौन सी ब्रेकिंग न्यूज़ है, अपने आप से ही बोलना होता है। किसी रिपोर्टर से बात करनी है तो अपने आप से ही करता है, कोई teleprompter से देखकर नहीं करते। ये सिर्फ एक सपोर्ट के लिए होती है कि आपको पता रहे कि अगली खबर कौन सी आ रही है, जो आपके पास रिकॉर्डेड स्टोरीज है उसके बारे में आप क्रिस्प तरीके से सामने रख सकते हैं। पर बहुत बार ऐसा हुआ है जब teleprompter सब फेल, इतना टेक्निकल ग्लिच, चैनल जो है उसमें कोई सिग्नल नहीं आ रहा है, सिर्फ आप लाइव बोल सकते हैं, तो आप लगातार सिर्फ लाइव ही बोलते रहते हैं, बिल्कुल इसी तरह से जैसे मैं अभी बोल रही हूँ आपके सामने, लगातार कंटिन्यूअस बोलते रहिए बोलते रहिए, क्योंकि आपको पता है कि आप किस मुद्दे के बारे में बोल रहे हैं और उस सब्जेक्ट की नॉलेज आपको होनी जरूरी है। तो देश के प्रधानमंत्री उस वक्त भारत के बारे में बोल रहे थे, बोलते बोलते टेम्परामेंट के बाद वो शांत हो गए, चुप हो गए। उसके बाद उनको एक क्यू दिया गया कि आप उनसे पूछें कि क्या उनको आवाज़ आ रही है। उन्होंने पूछा कि बहुत ही फंबल करते हुए उन्होंने claus schwab का नाम लिया और उन्होंने कहा कि आपको आवाज़ आ रही है, उन्होंने कहा जी आ रही है। फिर उन्होंने वेट किया कि शायद अपनी बात को कंटिन्यू करेंगे, तो उन्होंने बोला अच्छा हमारे इंटरप्रेटर की आवाज़ सब लोगों को सुनाई दे रही है। तो I am sure कि मिस्टर श्वाब को ये फील हुआ कि शायद वहाँ पे कोई प्रॉब्लम है, तो इसलिए उन्होंने टेक ओवर कर लिया और वो एक छोटा सा फिर एक बीच में फिलर की तरह शायद कोई म्यूजिक या कुछ सुनाना चाहते थे, वो नहीं हुआ। लेकिन फिर उसके बाद उन्होंने अपनी स्पीच दोबारा से बोली। जो भी हुआ, टेक्निकल ग्लिच होता है, प्लस टेक्निकल ग्लिच में या teleprompter रुक जाने में इतना बड़ा इशू नहीं है जितना ये है कि अगर teleprompter मान लीजिए रुक गया तो आगे आपको बोलने के लिए एक बेस अपने आप में पता होना चाहिए कि आपको क्या बोलना है, कैसे आपको उसको कवर अप करना है। ज़्यादातर जो लोग बोल रहे हैं, लिख रहे हैं, वो यही कह रहे हैं कि एक बार teleprompter रुक गया तो उनको ये नहीं पता था कि आगे उनको बोलना क्या है। वहाँ सबसे ज़्यादा दिक्कत आती है कि एक शब्द भी वो उसके बाद अपने आप से नहीं बोल पाए और उनको फिलर के तौर पर सवाल बताए गए। फैक्ट चेकर्स बहुत ये भी कह रहे हैं कि teleprompter फेल नहीं हुआ था, ये पूरी तरह से WEF की अगर आप वीडियो देखेंगे तो उसके एंड से आपको समझ में आएगा कि, कि teleprompter फेल नहीं हुआ था, बल्कि वहां से इंटरवीन किया गया था और फिर उन्होंने दोबारा से अपनी स्पीच बोली थी। ये भी हो सकता है, लेकिन ये सब थियरीज है and theories can not be your fact check. सब लोग कुड बी पे बात कर रहे हैं, एग्जैक्टली क्या है वो किसी को नहीं पता। ये दो पॉसिबिलिटीज हो सकती हैं, इसलिए मैंने आपको बताया क्योंकि teleprompter सुबह से, कल रात से ही ट्रेंड कर रहा है और teleprompter होता क्या है वो आप देख सकते हैं। This is called a teleprompter. आपके सामने एक सपोर्ट बेस जिसमें स्क्रिप्ट होती है, जिसमें सब समझ में आ जाता है क्या लिखा हुआ है, क्या नहीं लिखा हुआ है, क्या बोलना है, कब बोलना है, कहाँ तक बोलना है, और अगर ये सब गायब हो गया तो अपने आप से कैसे बोलना है, वो भी एक आर्ट होनी चाहिए। teleprompter पर पूरी तरह से हम लोग नहीं टिकते हैं ये, लेकिन हर न्यूज़ चैनल्स में teleprompter होते हैं। कई लोगों को नहीं समझ में आएगा teleprompter नाम की चीज़ क्या बला है, जिसको हम लोग शॉर्ट फॉर्म में टीपी बोलते हैं। टीपी फेल कर गया, टीपी इज़ दिस, और इसलिए एक सपोर्ट के तौर पर सबके पास ये रहता ही है।